नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर मीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिसकस करेंगे कि रह भयवाल दी टेबलेट का उपव्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, रह भयवाल दी टेबलेट को कैसे लेना चाहिए और रह भयवाल दी टेबलेट की वज़़ से क्या side इफेक्स हो सकते हैं रैबेवाल दी एक brand name है रैबेवाल दी Tablet के अंदर दो दवाओं का combination होता है रैबेवाल दी Tablet के अंदर salt composition रैबेपराजोल 20 mg और domperidone 10 mg होता है रैबेवाल दी Tablet पेट में उत्पन होने वाले acid की मात्रा को कम करती है रेबेवाल दी टेबलेट का उपयोग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, खटी दकारे आने पर, सीने में जलन होने पर, पेट में अलसर होने पर, उल्टी आने पर और उल्टी आने का मन होने पर रेबेवाल दी टेबलेट का उपयोग किया जैसे दर्द को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं की वज़से पेट में जलन, पेट में दर्द या पेट में अलसर हो सकती है। इसलिए इन side effects को रोकने के लिए भी Dr. Rebeval D tablet को दर्थ की दवाओं के साथ लेने की सला दे सकता है। ज्यादातर एंटिबायोटिक दवाओं के सामान्य side effects में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है। इसलिए एंटिबायोटिक दवाओं की वज़े से ये side effects ना हो। इसलिए आपका Dr. Rebeval D tablet को एंटिबायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सला दे सकता है। इसके अलावा Rebeval D tablet का उपयोग कुछ medical conditions जैसे gastric ulcer, acid reflux और Jolinger-Ellison syndrome को ट्रीट करने के लिए भी Rebeval D tablet का उपयोग किया जाता है। Jolinger-Ellison syndrome एक ऐसी स्थिती है, जिसमें पेट में acid का उत्पादन बहुत अधिक होता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृपया वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। Side effects की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Rebeval D tablet की वज़ह से कोई side effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में Rebeval D tablet की वज़ह से कुछ side effects हो सकते हैं। जैसे पेट में दर्ध होना, पेट से गैस निकलना, मुँ में सूखापन होना, सिरदर्ध होना, शरीर की मासपेशियों या जोडों में दर्ध होना, चक्कर आना वद्दस्थ होने की समस्या हो सकती हैं। इसके अलावा Rebeval D tablet की वज़ह से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती हैं। लंबे समय तक Rebeval D tablet का सेवन करने से यानि कई महीनों या कई सालों तक Rebeval D tablet को लेने से शरीर में विटामिन C, विटामिन B12, कैलशियम, आईरन और मेगनीशियम की कमी हो सकती हैं। इसलिए डॉक्तर की सला के बिना Rebeval D tablet को दो सब्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए। लंबे समय तक या दिन में कई बार Rebeval D tablet को लेने से औस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है। औस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्या बहुत ही कमजोर वा अंदर से खोखली हो जाती है। Rebeval D tablet की वज़े से औस्टियोपोरोसिस तभी होता है, जब Rebeval D tablet का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए। अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से Rebeval D tablet को ले रहे हैं, तो आपको कैलशियम और विटामिन D के सप्लिमिन्स डॉक्टर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए। ताकि ऑस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके या आपको कैलशियम से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए। और विटामिन D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनिट सुबह की धूप में बैठना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की रैबेवाल दी टेबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। आम तौर पर 12 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर रैबेवाल दी टेबलेट को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सलाह देते हैं। वैसे प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए रैबेवाल दी टेबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है। लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को रैबेवाल दी टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को रैबेवाल दी टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका रैबेवाल दी टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं। कि अर आपका वीडियो अगर आपका रैबेवाल आपका बार आपका रैज अगर आपकार अबादान के जहां प्रश्न हैं।